हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? अरे अरे, ये कौन आ गया यहाँ पर? ये तो वो ही नटखट चूहा है जो मेरे घर में घुसकर शैतानी करता है। और बच्चों, पता है, इसकी इस शैतानी के कारण इसकी पूंछ इससे बहुत नाराज़ है। ये पानी में जाता है तो पूंछ सारी गीली हो जाती है और ये सारा दिन इधर उधर भागता है तो इसकी पूंछ को चोट लग जाती है। इसके कारण इसकी पूंछ इससे नाराज़ हो गई और इससे बहुत दूर चली गई। चलते चलते इसकी पूंछ पहुंची एक वर्ण बगीचे में। देखो, गुस्से से कैसे फूल गई है वो। वर्ण बगीचे में सारे वर्ण खेल रहे थे। उस, वह भी उनके साथ खेलने लगी। क के साथ खेलते खेलते क ने कहा, अरे अरे, मेरा नाम तो बदल गया, मैं तो कू हो गया। फिर वो र से खेलने लगी तो र रू हो गया। वो ट से खेलने लगी तो ट टू हो गया। तो सारे वर्ण बड़े खुश हो गए, अरे अरे, तुमने तो हमारा नाम बदल दिया। तभी वर्ण बगीचे में चूहा ढूंढते ढूंढते अपनी पूंछ को वहां पहुंचा। उसने बोला, अरे अरे, सॉरी मेरी पूंछ, मुझे माफ़ कर दो, प्लीज़ मेरे पास वापस आ जाओ, मैं तुम्हारे बिना अकेला हूँ। तो पूंछ ने बोला, अगर तुम शैतानी कम करोगे मैं तभी वापस तुम्हारे पास आऊँगी। चूहे ने कहा, नहीं करूँगा, शैतानी नहीं करूँगा। और उसकी पूंछ चूहे के पास वापस चली गई और चूहे के साथ ही रहने लगी। तो सारे वर्ण बोले, प्लीज़ मत जाओ, हमें तुम्हारे साथ बड़ा मज़ा आ रहा था। सबने पूंछ को बोला, प्लीज़ मत जाओ, मत जाओ। तो पूंछ ने बोला, मेरे तो बहुत सारे दोस्त हैं ऐसे, मैं उनको बोलूँगी वो तुम्हारे साथ वर्ण बगीचे में खेलने आएंगे। और उस पूंछ ने अपने सारे दोस्त वर्ण बगीचे में भेज दिए। अब सबको एक एक दोस्त मिल गया, पूंछ वाला दोस्त। और सारे वर्ण बहुत खुश हुए कि हमें भी एक पूंछ वाला दोस्त मिल गया और सबका नाम बदल गया। ये है नू, कू, टू, र के नीचे पूंछ है रू, वू, हू, मू और छू। ऐसे ही पूंछ लगते ही सब वर्णों का नाम बदल गया। बाय बाय दोस्तों, फिर मिलेंगे।